गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स बच्चों, आज हम ट्रांसलेशन में वर्कशीट ट्वेल्व करेंगे, ठीक है? वर्कशीट ट्वेल्व मैं आपको करा चुकी हूँ, करा चुकी हूँ ना वर्कशीट ट्वेल्व तो ये जो वीडियो है, वो केवल आपको समझनी है, करना कुछ नहीं है, बस आपको इस वीडियो को अच्छे से समझना है। तो एक बार मैं आपको ये टॉपिक कौन सा वाला टॉपिक गेट वाला टॉपिक कि गेट का हम यूज़ कैसे करते हैं, कहाँ करते हैं या कब हमें गेट का यूज़ करना चाहिए। तो ये टॉपिक मैं आपको दोबारा अच्छे से समझाती हूँ। उसमें मैंने आपको सेंटेंस वगैरह समझा दी है अच्छे से। आज हम पहले एक बार मतलब रिवाइज करते हैं यूज़ ऑफ़ गेट कि गेट का क्या यूज़ होता है, गेट को हम कैसे इस्तेमाल करते हैं। आई बात समझ में सभी बच्चों को? देखिए। तो हम हर तरीके का इसमें देखते हैं कि अगर ये गेट इसमें क्यों आया और कैसे आया। देखिए, जैसे आप सभी देख सकते हैं, आपके सामने एक सेंटेंस लिखा हुआ है, मैं नाराज़ थी। क्या कोई मुझे इसकी इंग्लिश बताएगा? मैं नाराज़ थी। मैं की इंग्लिश क्या होती है? आई। थी मतलब वॉज़, आई वॉज़, और नाराज़ मतलब एंग्री, तो आई वॉज़ एंग्री. मैंने बोला मैं नाराज़ थी, आई वॉज़ एंग्री. अब मैंने बोला मैं नाराज़ हूँ, तो आप इसकी क्या बनाएँगे इंग्लिश? I am angry. ठीक है। मैं खुश हूँ, I am happy. मैं दुखी हूँ, I am sad. मैं मोटा हूँ, I am fat. तो ये इस तरीके के सेंटेंसेस सभी को आते हैं, आते हैं ना। मैं नाराज़ हूँ, मैं गुस्सा हूँ, मैं परेशान हूँ, तो I am angry. मैं आश्चर्यचकित हूँ, I am surprised. तो ये है आपके सिंपल सेंटेंस। क्या है ये? सिंपल सेंटेंस। अब देखिए, अगर मैं इसी बात को कुछ अलग अंदाज से बोलना चाहूँ, मैं इसी बात को, जैसे मैं नाराज़ थी या मैं नाराज़ हूँ, इसी बात को मैं एक अलग अंदाज में बोलना चाहूँ, तो जैसे मैं नाराज़ हूँ, इसको मैं एक अलग अंदाज में बोलती हूँ। जैसे देख सकते हैं आप, मैं नाराज़ हो जाती हूँ। मैं बोलती हूँ मैं नाराज़ हो जाती हूँ। मैंने बोला वह नाराज़ हो जाता है, तो आप देख रहे हैं क्या हो जाता है, जब काम कोई हो जाता है, हो जाना, ठीक है। तो अब इसकी इंग्लिश कैसे बनाएँगे देखिए, हो जाती हूँ, ये कौन सा टेंस है आप मुझे बताइए, कौन सा टेंस है? प्रेजेंट इंडेफिनिट। कौन सा टेंस है ये? प्रेजेंट इंडेफिनिट। तो जब ये प्रेजेंट इंडेफिनिट है तो इसकी इंग्लिश कैसे बनेगी? देखिए, मैं मतलब आई। ओके, अब मैं नाराज़ हो जाती हूँ। तो जब हम प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस बनाते हैं तो प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस बनाने के लिए हमें वर्ब का इस्तेमाल करना पड़ता है। वर्ब नहीं होगी तो हम कैसे बनाएँगे? नहीं बना पाएँगे ना, क्योंकि ये इसकी इंग्लिश ये तो बनेगी नहीं I am angry वो तो किसकी इंग्लिश होगी? मैं नाराज़ हूँ की इंग्लिश होगी ना। तो अब यहाँ पर आपको वर्ब की ज़रूरत है। किसकी ज़रूरत है आपको यहाँ पर? वर्ब की। या आपने ऐसे बोला, मैं नाराज़ हो गया, तो ये भी पास्ट इंडेफिनिट टेंस है, तो यहाँ पर भी आपको किसकी ज़रूरत पड़ेगी? मेन वर्ब की ज़रूरत पड़ेगी। तो बच्चों, जो हम मेन वर्ब का इस्तेमाल करते हैं वही मेन वर्ब कहलाती है गेट। क्या कहलाती है? वही मेन वर्ब गेट। अब इसी मेन वर्ब का यूज़ गेट का टेंस के अकॉर्डिंग किया जाता है। जिस टेंस में जैसे यूज़ की जाती है verb in the same way वही यूज़ किया जाता है। अब देखिए, मैं नाराज़ हो जाती हूँ, ये कौन सा टेंस है? प्रेजेंट इंडेफिनिट। कौन सा टेंस है ये? प्रेजेंट इंडेफिनिट। तो आई के साथ क्या आएगा बच्चों? वर्ब में गेट। क्या आएगा? गेट। आप देखिए कि क्या बोलना चाहते हैं। अगर आपके कहने का अंदाज थोड़ा चेंज हो जाए, जैसे मैं नाराज हो जाती हूँ, वह नाराज हो जाता है, वह खुश हो जाता है, वह दुखी हो जाता है, तो उसका बोलने का अंदाज क्या होता है? अलग है। तो इसकी इंग्लिश क्या बनेगी? देखिए, मैं की आई, अब हो जाती हूँ, मैंने बोला यहाँ पर मुझे एक वर्ब का इस्तेमाल करना पड़ेगा। उसी वर्ब है, वही वर्ब क्या है? गेट। वही वर्ब क्या है? गेट। वही वर्ब क्या है बच्चों? गेट। ठीक है, तो देखिए आई, अब आई के साथ क्या आएगा? प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस है, आई के साथ वर्ब आएगी और वर्ब में एस या ई एस नहीं आएगा क्योंकि जो आई है दैट इज प्लूरल. ओके, तो I get, अब नाराज की इंग्लिश क्या होती है? एंग्री। तो I get angry, क्या होगी इसकी इंग्लिश? I get angry. और हिंदी में कैसे बोलेंगे? मैं नाराज हो जाती हूँ। अभी मैं बोलूं वह नाराज हो जाता है तो ही, अब एंग्री। अब आप मुझे ये बताइए यहाँ पर क्या आएगा? ही के साथ क्या आएगा? गेट या गेट्स? गेट्स आएगा ना, because he is a singular word. He क्या है? सिंगुलर सब्जेक्ट है। सो हम इसमें वर्ब के साथ एस या ई एस का इस्तेमाल करेंगे। अब गेट के साथ किसका इस्तेमाल किया जाएगा? एस का। किसका इस्तेमाल किया जाएगा बच्चों? एस का। तो ही गेट्स एंग्री, वह नाराज हो जाती है, वो सॉरी वह नाराज हो जाता है। She gets angry, वह नाराज हो जाती है। वे नाराज हो जाते हैं, दे गेट एंग्री। तो आपको ये बात अच्छे से समझ में आई ना? अब देखिए, अगर मैं बोलूं मैं नाराज हो गई, मैं क्या बोलूं? मैं नाराज हो गई, तो उसकी इंग्लिश हम कैसे बनाएँगे? देखिए, मैं नाराज हो गई, तो इसकी इंग्लिश हम ऐसे बनाएँगे, मैं नाराज हो गई कौन सा टेंस है?
पास्ट इंडेफिनिट कौन सा टेंस है? पास्ट इंडेफिनिट तो आई तो ऐसे ही लिखा रहेगा। अब पास्ट इंडेफिनिट में वर्ब की कौन सी फॉर्म इस्तेमाल की जाती है? सेकंड फॉर्म तो गेट की सेकंड फॉर्म क्या होती है? गॉट गेट की सेकंड फॉर्म क्या होती है बच्चों? गॉट तो I got अब एंग्री मतलब मैं नाराज़ हो गई। I got angry he got angry they got angry वह मतलब इसकी हिंदी क्या बनेगी? मैं नाराज़ हो गई। क्या बनेगी इसकी हिंदी? मैं नाराज़ हो गई। आई बात समझ में सभी बच्चों को? आया ना समझ में अच्छे से? चलिए, अब आगे देखते हैं हम और सेंटेंसेस देखिए, अब जैसे अगला सेंटेंस क्या लिखा है? मैं निराश हो गया। क्या लिखा है नेक्स्ट सेंटेंस मैं निराश हो गया। अभी मैं बोलूँ, मैं निराश हूँ तो इसकी इंग्लिश आप क्या बनाएँगे? I am disappointed निराश की क्या होती है? डिसअपॉइंटेड निराश की इंग्लिश होती है बच्चों डिसअपॉइंटेड अभी मैं बोलूँ, मैं निराश हूँ तो आप क्या बोलेंगे? I am disappointed और मैंने बोला, मैं निराश हो गया। आप देखिए, अंतर क्या है? उसमें क्या बोला? मैं निराश हूँ। और अगर मैं बोलना चाहता हूँ, मैं निराश हो गया या मैं खुश हो गया, मैं दुखी हो गया तो इन that place हमें वर्ब का इस्तेमाल करना पड़ेगा। और जो वर्ब का हम इस्तेमाल करेंगे, वो वर्ब क्या है आपकी? गेट कौन सी वर्ब है वो? गेट ठीक है? देखिए अब। तो मैं मतलब आई अब हो गया। कौन सा टेंस है? पास्ट इंडेफिनिट तो क्या आएगा? I get की second form got I got disappointed okay मैं निराश हो गया। I got disappointed अभी मुझे लिखना है, मैं निराश हो जाता हूँ। बताइए आप मुझे। I get disappointed साथ के साथ आप लोग सीखते जाइए इस चीज़ को। I get disappointed मैं नाराज़, ये ऐसे बोलूँ, मैं निराश हो रही हूँ। मैं निराश हो रही हूँ। कौन सा टेंस है ये? देखिए, मैंने बोला मैं निराश हो रही हूँ। कौन सा टेंस है ये? पास्ट सॉरी प्रेजेंट कंटिन्यूस कौन सा टेंस है ये? प्रेजेंट कंटिन्यूस तो अब इसकी इंग्लिश बताइए क्या बनेगी? मैं मतलब आई अब निराश की हम लिख देंगे यहाँ पर डिसअपॉइंटेड अब हो रही हूँ, कौन सा टेंस है ये? प्रेजेंट कंटिन्यूस तो प्रेजेंट कंटिन्यूस में क्या आता है बच्चों? इस एम आर तो आई के साथ क्या आएगा? एम और वर्ब क्या है आपकी? गेट। वर्ब क्या है? गेट। तो जब वर्ब गेट है तो गेट के साथ क्या आएगा? क्या आएगा गेट के साथ? I N G, क्योंकि वर्ब में क्या आती है? I N G. तो I am getting disappointed मतलब मैं निराश हो रही हूँ। मैं निराश हो रही थी तो इसकी इंग्लिश क्या बनेगी? I was getting disappointed. मतलब गेट जो वर्ब है उसका अगर हम यूज करेंगे तो वो टेंस के अकॉर्डिंग ही यूज करेंगे और हिंदी भी फिर आपकी टेंस के अकॉर्डिंग ही बनेगी। आई बात समझ में सभी बच्चों को? अब मैं बोलूं मैं निराश हो जाऊंगी, मैं निराश हो जाऊंगी, तो इसकी इंग्लिश आप क्या बनाएंगे? देखिए आई, अब हो जाऊंगी मतलब will, I will get disappointed, मैं निराश हो जाऊंगी, I will get disappointed. आया समझ सभी बच्चों को? मैं निराश हो रही हूँ, I am getting disappointed. मैं निराश हो जाऊंगी, I will get disappointed. Okay, सभी को समझ में आया? तो अगर आपको इस तरीके के सेंटेंस बोले जाते हैं, बनाने के लिए दिए जाते हैं, तो आपको दिक्कत नहीं आनी चाहिए। अब आगे देखते हैं। अब देखिए अगला सेंटेंस क्या है, यह शीशा टूट गया। क्या है? यह शीशा टूट गया। तो आप कैसे बनाएंगे? यह शीशा टूट गया, तो इसकी इंग्लिश आप देखिए कैसे बनाएंगे। यह शीशा मतलब this mirror, okay, या हम ग्लास कह सकते हैं, मिरर कह सकते हैं, this mirror. अब टूट गया, आप मुझे बताइए कौन सा टेंस है टूट गया? पास्ट इंडेफिनिट। टूट गया मतलब पास्ट इंडेफिनिट। तो पास्ट इंडेफिनिट में गेट की कौन सी फॉर्म आएगी? सेकंड फॉर्म। तो this mirror got. अब टूटना, टूटना तो किसी भी चीज का टूटना मतलब ब्रेक होना, टूटना मतलब ब्रेक होना। अब यहाँ पर जो गॉट के बाद, अब देखिए गॉट भी एक वर्ब है और ब्रेक भी एक वर्ब है, तो जो ब्रेक है यहाँ पर ब्रेक नहीं आएगी, यहाँ पर ब्रेक की कौन सी फॉर्म आएगी? थर्ड फॉर्म। मैंने आपको पढ़ाया था ना कि जब वर्ब की थर्ड फॉर्म का इस्तेमाल किया जाता है तो वो एक एडजेक्टिव के रूप में काम करती है। किसके रूप में काम करती है? एडजेक्टिव के रूप में। जैसे ब्रोकन ग्लास, टूटा हुआ ग्लास, है ना, आयरन क्लॉथ्स मतलब प्रेस किए हुए कपड़े, धुला हुआ कमरा वॉश्ड रूम, धुली हुई कार वॉश्ड कार। तो ये यहाँ पर वॉश जो वर्ड है, या हम कह सकते हैं ब्रोकन जो वर्ड है, या वॉश्ड जो वर्ड है, वो वर्ब की तरह इस्तेमाल नहीं किया जा रहा, वो एडजेक्टिव की तरह इस्तेमाल करा जा रहा है। वो कार की एक विशेषता बता रहा है कि कार कैसी है, धुली हुई है।
शीशा कैसा है? टूटा हुआ है। तो this mirror got, तो यहाँ पर भी हम जो वर्ड यूज करेंगे that is broken. और ब्रोकन जो वर्ड है वो एक एडजेक्टिव के रूप में काम कर रहा है। किसके रूप में काम कर रहा है? एडजेक्टिव के रूप में। ये वर्ब नहीं है, क्योंकि आप ये सोच रहे हैं गॉट भी एक वर्ब है, गेट भी एक वर्ब है, ब्रेक भी एक वर्ब है। How can both the verbs can come together, है ना? नहीं आ सकती ना एक साथ दोनों वर्ब्स, इसलिए ये जो ब्रोकन है वो एक एडजेक्टिव की तरह काम करता है। It is not a verb, it acts as a adjective. Broken मतलब टूटा हुआ। तो this mirror got broken. अब देखिए अगर मैं इसका प्रेजेंट बनाऊं तो this mirror gets, क्या आएगा? गेट्स। ध्यान रखिएगा ये गेट और गेट्स का, गेट्स ब्रोकन। तो ये शीशा टूटा हुआ है। तो इसकी हिंदी क्या बनेगी अब? यह शीशा टूट जाता है। तो यह शीशा टूट जाता है, इसका मतलब this mirror gets broken. यह शीशा टूट जाता है, this mirror gets broken. आई बात समझ में सभी बच्चों को? तो आपको ये बात समझ में आनी चाहिए कि यहाँ पर ये जो ब्रोकन वर्ड है वो वर्ब की तरह नहीं काम कर रहा है, it is acting as a adjective, ठीक है, जिसका मतलब है टूटा हुआ। ओके, ये क्या है? एडजेक्टिव है। क्या है ये? एडजेक्टिव। ओके, आया समझ सभी बच्चों को? देखिए अब एक और अगला सेंटेंस है, मैं तैयार हो गया। मैं तैयार हो गया। अब तैयार होना मतलब ड्रेसअप होना, ड्रेस हो जाना। तो मैं मतलब आई। अब यहाँ पर हो गया मतलब गॉट, क्योंकि कौन सा टेंस है आप मुझे बताइए, कौन सा टेंस है? पास्ट इंडेफिनिट। तो पास्ट इंडेफिनिट के साथ क्या आएगा? गॉट। क्या आएगा पास्ट इंडेफिनिट टेंस के साथ? गॉट। तो I got. अब यहाँ पर तैयार की इंग्लिश होती है बच्चों ड्रेस्ड। यहाँ पर तैयार की इंग्लिश क्या होती है? ड्रेस्ड। तो I got dressed मतलब मैं तैयार हो गया। अब आप ये देख रहे हैं, आप ये मत सोचिए कि ड्रेस मतलब तो होता है तैयार होना, तो ड्रेस एक वर्ब हो गई, नहीं, it is acting as a adjective, क्योंकि ये आपकी विशेषता बता रहा है कि आप क्या हो गए, तैयार हो गए। तो I get, I got dressed मतलब मैं तैयार हो गया। अभी मैं बोलूं मैं तैयार हो जाता हूं तो I get dressed. वह तैयार हो जाता है तो वह तैयार हो जाता है ही गेट्स ड्रेस्ड, या हम ड्रेस्ड की प्लेस पर एक और एडजेक्टिव यूज कर सकते हैं रेडी, ठीक है, क्योंकि रेडी भी एक एडजेक्टिव है और यहाँ पर जो ड्रेस्ड है it is also acting as a adjective. She gets ready, या हम कह सकते हैं she gets dressed.
ओके, अब मैं बोलूं ही will get dressed, तो बताइए अब इसकी हिंदी क्या होगी? He will get dressed, he will get dressed की हिंदी क्या होगी? वह तैयार हो जाएगा, वह तैयार हो जाएगा। जैसे अगर आपकी मम्मी कह रही हैं जल्दी तैयार हो जाओ हमें पार्टी में जाना है, तो आप क्या बोलेंगे? मैं तैयार हो जाऊंगा। तो आप उसको इंग्लिश में कैसे बोलेंगे? आई, I will या फिर हम I shall, I shall get dressed. क्या बोलेंगे आप इंग्लिश में? I shall get dressed. Okay, मैं तैयार हो जाऊंगा। और आप इसकी प्लेस पे ऐसे भी हिंदी बना सकते हैं, उसकी इंग्लिश जैसे बोला he is ready, मतलब वह तैयार है। डिफरेंस देखिए, he is ready में और he gets ready में डिफरेंस है क्या? क्योंकि ये क्या है, इसकी हिंदी क्या होगी? वह तैयार हो जाता है और इसकी हिंदी है वह तैयार है। She is ready, वह तैयार है। ओके, she is dressed तो वह तैयार है। He is dressed, वह तैयार है। ओके, तो आपको समझ में आया अच्छे से गेट का यूज। मैंने आपको फोर सेंटेंसेस बताए गेट को लेकर और गेट का यूज समझाया। अब देखिए मैं आपको एक सेंटेंस ओरली बोलती हूँ, आप मुझे फटाफट से उसकी हिंदी बताइएगा, इंग्लिश बताइएगा, ठीक है? तो ध्यान रखिएगा, ये आपकी प्रैक्टिस होगी। अब इसको अच्छे से आप प्रैक्टिस करिएगा। तो मैं आपको बोलती हूँ, बताइए इसकी इंग्लिश। मैं खुश हो जाता हूँ। ध्यान से सुनिए सेंटेंस क्या है। मैं खुश हो जाता हूँ, मैं खुश हो जाता हूँ, इसकी इंग्लिश बताइए आप सभी मुझे। मैं खुश हो जाता हूँ, इसकी इंग्लिश क्या होगी? मैं खुश हो जाता हूँ, I get happy. क्या होगी इसकी English? I get happy. Okay, अब आप मुझे बताइए, मैं खुश हो रहा हूँ, तो इसकी इंग्लिश क्या होगी? I am getting happy. मैं खुश हो रहा था, तो I was getting happy. मैं खुश हो रहा था। मैं खुश हो रहा था तो I getting happy. क्या बनेगी इसकी English? I was getting happy. और मैं खुश हो रहा हूँ, I am getting happy. क्या बनेगी उसकी English? I am getting happy. आई बात समझ में सभी बच्चों को? तो ये है आपका पूरा टॉपिक गेट का, जो मैं आपको पहले समझा चुकी हूँ। But it's my humble request to all the students, please revise this topic and try to understand this topic. Okay, video को अच्छे से देखिएगा, समझिएगा।
और इस टॉपिक को अच्छे से समझिएगा। मतलब ये आप गेट के बारे में अच्छे से जानिएगा। आई बात समझ में सभी को? तो I was getting happy मैं खुश हो रहा था। I am getting sad मैं मैं दुखी हो रहा था, मैं उदास हो रहा था। I get sad मैं उदास हो जाता हूँ। तो इस तरीके के बहुत सारे सेंटेंसेस बोलने के लिए कोशिश करिए, बहुत सारे सेंटेंसेस को बोलने के लिए बोलने का ट्राई कीजिए कि इसको हम किस तरीके से बोलें। ठीक है? तो आज आप सभी का यही होमवर्क है कि आपको अपनी फ़ाइल से कुछ नहीं करना है। आप सभी को बस ट्रांसलेशन की नोटबुक में आपको गेट से लेकर सिक्स सेंटेंसेस बनाने हैं। ठीक है? कितने सेंटेंस बनाने हैं? गेट गेट सिक्स कितने बनाने हैं आप सभी को? सिक्स विद हिंदी। ठीक है? आपको ओनली सिक्स सेंटेंस बनाने हैं हिंदी के साथ। ध्यान रखिएगा, अच्छे से पूरी वीडियो को समझिएगा, ये गेट टॉपिक अच्छे से क्लियर कर लीजिएगा, ध्यान रखिएगा, ठीक है? तो अब हम नेक्स्ट क्लास में मिलेंगे। बच्चों, जब तक के लिए बाय बाय।